यूपीएससी स्टाइल के प्रश्न आपको इस वीडियो के अंतिम भाग में मिलेंगे। पहला प्रश्न है, भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक नाव बाराकुडा को कहां लॉन्च किया गया है? Where was India's fastest solar electric boat Barracuda launched? The right answer is option number B, Alappuzha. Kerala में तेज लंबी मछली के नाम पर बाराकुडा को Navalt solar and electric boats द्वारा विकसित किया गया था और इसे 12 यात्रियों और कार्गो को ले जाने के लिए एक वर्क बोट के रूप में उबर खाबर समुद्र में भी तैनात किया जा सकता है। 14 मीटर लंबा, 4.4 मीटर चौड़ा जहाज 12.5 समुद्री मील, किलोमीटर में कहें तो 23 किलोमीटर प्रति घंटे की शीर्ष गति प्राप्त कर सकता है और एक बार चार्ज करने पर इसकी सीमा 7 घंटे है। इसमें जुड़वा 50 किलोवाट इलेक्ट्रिक मोटर, एक समुद्री ग्रेड एलएफपी बैटरी और 6 किलोवाट सौर ऊर्जा है, जो कुशल और स्वच्छ ऊर्जा उपयोग का प्रतीक है। किस कंपनी ने एक छोटा भाषा मॉडल जारी किया है? Which company has released a small language model? The right answer is option number D, Microsoft. Microsoft ने 2 जारी किया, जो सामान्य ज्ञान, तर्क और भाषा समझने में सक्षम एक छोटा भाषा मॉडल है और यह अब Azure AI studio model catalogue में उपलब्ध है। उन्नत संस्करण के रूप में स्थापित यह मॉडल जनरेटिव एआई में क्षमताओं का दावा करता है, जो लामा 2, मिस्ट्रल और जेमिनी 2 जैसे बड़े समकक्षों को चुनौती देता है। 27 बोनट मकाक प्रजाति के बंदरों के शवों की खोज हाल ही में किस राज्य में की गई है? In which state have the dead bodies of 27 bonnet macaque monkeys been discovered recently? The right answer is option number B, Karnataka. दक्षिण कन्नड़ जिले के एक गांव में 27 बोनट मकाक बंदरों के शव मिले हैं। शव पश्चिमी घाट के सीमांत इलाकों में सुलिका तालुक के गुथिगारू गांव में एक गड्ढे में पाए गए। यह घटना मानव बंदर संघर्ष के कारण होने की संभावना है, क्योंकि मानव आवास और खेती ने जंगलों पर कब्जा कर लिया है, जिससे वन्य जीवों के लिए बहुत कम जगह बचा है। बोनट मकाक प्राचीन विश्व के बंदरों की एक प्रजाति है। ये भूरे भूरे रंग के होते हैं। इनके बड़े कान, झुर्रीदार चेहरे और इनके सिर पर बाल होते हैं। एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती धारावी का संबंध किस शहर से है? Asia's largest slum Dharavi is associated with which city? The right answer is option number C, Mumbai. 2004 में महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई को स्लम मुक्त शहर बनाने के उद्देश्य के साथ स्लम पुनर्विकास प्राधिकरण एसआरए के तहत धारावी पुनर्विकास प्राधिकरण का गठन किया। यह पहल अत्यधिक झुग्गी आबादी वाले शहर मुंबई में झुग्गी पुनर्वास की लगातार शहरी चुनौती को संबोधित करती है। न्यूज में भी क्यों है? धारावी पुनर्विकास परियोजना डीआरपी ने विजेता बोली लगाने वाले के प्रति पक्षपात के आरोपों के कारण विवादों को जन्म दिया है। इस परियोजना के लिए धारावी पुनर्विकास प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड नामक एक विशेष प्रायोजन वाहन की स्थापना की गई है। हाल ही में चर्चा में रही पुनौरा धाम किस राज्य में स्थित है? Punaura Dham which is in the news recently is located in which state?
The right answer is option number A, Bihar. Punaura Dham को भगवान श्री राम की पत्नी तथा हिंदू धर्म में पूजनीय देवी सीता का जन्म स्थान माना जाता है। अभी न्यूज में क्यों है? बिहार सरकार द्वारा हाल ही में सीतामढ़ी जिले में स्थित एक मंदिर परिसर पुनौरा धाम को एक प्रमुख पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने के लिए एक परियोजना को मंजूरी दे दी गई है। वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण के अनुसार जब मिथिला के शासक राजा जनक भूमि पर हल चला रहे थे तब सीता का अवतरण एक कुंड से हुआ था। यदि आप सत्तरवीं BPSC परीक्षा के Current Affairs का PDF प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके बारे में जानकारी यहाँ दी जा रही है। लेकिन आइए इससे पहले जानते हैं कि MPN Academy ऐप ही क्यों, क्योंकि दोस्तों हमने करके दिखाया है। 2020 से लेकर के 2022 तक सिर्फ Current Affairs का PDF कोर्स ही MPN Academy ऐप पर उपलब्ध था, जिसमें हर एग्जाम में लगभग 30 प्रश्न टैली हुए हैं। आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं सभी एग्जाम्स की डिटेल। अड़सठवीं और उनहत्तरवीं BPSC के लिए जो कि 2023 में आयोजित किया गया था, diamond static GK test series भी प्रोवाइड किया गया Current Affairs के अलावा, और 30 से बढ़कर के ये टैली चला गया है 45। और इस बार सत्तरवीं BPSC के लिए हमने एनसीईआरटी का कोर्स लॉन्च किया है और असली धमाका होगा 2024 में। तीनों कोर्स मिलाकर के सत्तरवीं BPSC में हमारा टैली का टारगेट है 120, यानी 150 में से 120 प्रश्न टैली करना है और सिलेक्शन को पक्का करना है। दोस्तों इन एग्जाम्स में MPN Academy ऐप से टैली किए गए सारे प्रश्नों की पूरी डिटेल वीडियो के रूप में आपको टेलीग्राम पेज पर मिल जाएगी। साल भर का Current Affairs आप केवल 18 घंटे में रिवाइज कर पाएंगे। क्या क्या मिलेगा आपको? तीन तरह के कंटेंट मिलेंगे। वीकली करंट एमसीक्यूज, नेशनल और इंटरनेशनल का। एक PDF को रिवाइज करने में 6 मिनट का समय लगेगा। कुल 50 PDF के लगभग आपको साल भर में प्रोवाइड किया जाएगा, तो 5 घंटे में इसे आप रिवाइज कर पाएंगे। मंथली Current Affairs के शॉर्ट नोट्स, नेशनल और इंटरनेशनल के 12 PDF मिलेंगे, हर एक महीने का एक PDF। एक PDF को रिवाइज करने में 30 मिनट का समय लगेगा, कुल 6 घंटे में इसे रिवाइज कर लेंगे। और बिहार मंथली Current Affairs के 14 PDF आपको मिलेंगे, जिसमें बजट और इकोनॉमिक सर्वे यहाँ भी प्रोवाइड किया जाएगा और यहाँ भी। एक PDF को रिवाइज करने में 30 मिनट, कुल 7 घंटे। इस प्रकार से 18 घंटे में साल भर का Current Affairs आप एक बार रिवाइज कर पाएंगे। MPN Academy ऐप पर दो प्रकार के टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगे। एक है एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज, बिल्कुल न्यू BPSC और यूपीएससी स्टाइल वाले एमसीक्यूज आपको मिलेंगे। टोटल 36 सेट मिलेगा आपको क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज, और एक टेस्ट में प्रश्नों की संख्या रहेगी 100। दूसरा टेस्ट है diamond static GK test series, whole syllabus का टेस्ट आपको मिलेगा। एक टेस्ट में 120 प्रश्न रहेंगे और सेट की संख्या रहेगी 25। दोनों टेस्ट सीरीज आपको निगेटिव मार्किंग के साथ उपलब्ध है। आपको 70वीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा के ये PDF और टेस्ट सीरीज मिलेगा कैसे? गूगल प्ले स्टोर पर MPN Academy टाइप कीजिए, इस तरह का लोगो दिखेगा, ऐप को इंस्टॉल कीजिए। ओटीपी देने के बाद ऐप खुलेगा। स्टोर सेक्शन में नीचे चले जाइएगा, वहां पर आपको कोर्सेस मिलेंगे। तीन प्रकार के कोर्सेस उपलब्ध हैं। Current Affairs PDF कोर्स 70वीं BPSC के लिए, टेस्ट सीरीज, दो प्रकार के एनसीईआरटी और diamond static GK test series. Course पर क्लिक करते ही नीचे पेमेंट का लिंक मिलेगा। बहुत ही मामूली शुल्क के साथ ये टेस्ट सीरीज और Current Affairs के PDF आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। पेमेंट करते ही कंटेंट सेक्शन में आपको सारे स्टडी मटेरियल्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे। किस मंत्रालय ने मोबाइल एप्लीकेशन पाट मित्रो लॉन्च किया है? Which ministry has launched the mobile application Pat Mitro? The right answer is option number C, कपड़ा मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स। वस्त्र मंत्रालय ने जूट संगोष्ठी के दौरान jute corporation of India limited द्वारा विकसित एक मोबाइल एप्लीकेशन पाट मित्रो लॉन्च किया। ऐप छह भाषाओं में उपलब्ध और सभी कार्य क्षमताएं उपयोगकर्ताओं को निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती है। यह ऐप कृषि संबंधित प्रथाएं, न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी विवरण, jute gradation parameter, jute eye care योजनाएं, मौसम पूर्वानुमान, जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के खरीद केंद्रों के स्थान और खरीद नीतियां भी प्रदान करता है। यह किसानों को अपने जूट भुगतान को ट्रैक करने एवं प्रश्नों के लिए चैटबॉट का उपयोग करने में सक्षम बनाता है। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, टॉप थ्री। पहली बार आयोजित किए गए खेलो इंडिया पैरा गेम्स की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किसने हासिल किया? Who top the medal tally of the Khelo India Para Games held for the first time? The right answer is option number B, Haryana. पहली बार खेलो इंडिया पैरा गेम्स नई दिल्ली में संपन्न हुआ। इन खेलों में एक सौ तिहत्तर स्वर्ण पदक दांव पर थे। इनमें से हरियाणा ने 40 स्वर्ण, उनचालीस रजत और 26 कांस्य पदक के साथ कुल 105 पदक जीतकर पहला स्थान हासिल किया। बासठ पदकों के साथ उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर रहा बयालीस पदकों के साथ। आईयूसीएन रेड लिस्ट की अपडेटेड लिस्ट में अब कुल कितनी प्रजातियां शामिल हैं? How many species are now included in the updated list of IUCN red list? The right answer is option number C, एक लाख संतावन हजार एक सौ नब्बे। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन रेड लिस्ट में इनमें से चौवालीस हजार सोलह पर विलुप्त होने का खतरा है। यह जानकारी पार्टियों के 28वें सम्मेलन कोप 28 में प्रस्तुत की गई। आईयूसीएन रेड लिस्ट श्रेणियां मूल्यांकन की गई प्रजातियों के विलुप्त होने के जोखिम को परिभाषित करती है। नौ श्रेणियां हैं, इसमें ध्यान रखिएगा। वीडियो को पॉज करके सभी को देख लीजिए। मिस्र का राष्ट्रपति चुनाव 2023 किसने जीता है? Who won the Egyptian presidential election 2023? The right answer is option number D, Abdel Fattah al Sisi. मिस्र में राष्ट्रपति पद के लिए हुए चुनाव को अब्देल फतेह अल सीसी निर्दलीय कैंडिडेट ने नवासी दशमलव छः प्रतिशत वोट के साथ जीत लिया है। इसके साथ ही इनके लगातार तीसरी बार राष्ट्रपति बनने का रास्ता साफ हो गया। अल सीसी नौ साल से मिस्र के राष्ट्रपति है। इनका अगला कार्यकाल अप्रैल 2024 में शुरू होगा और छह साल तक चलेगा। अल सीसी के अलावा तीन अन्य उम्मीदवार भी राष्ट्रपति पद की दौड़ में शामिल थे। अल सीसी के बाद दूसरे नंबर पर रहे उम्मीदवार हजैम उमर जो कि रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी के थे, को सिर्फ साढ़े चार प्रतिशत वोट ही हासिल हुए। किस भारतीय को भूटान के प्रतिष्ठित National Order of Merit gold medal से सम्मानित किया गया है? Which Indian has been awarded Bhutan's prestigious National Order of Merit gold medal? The right answer is option number D, Poonam Khetrapal Singh. WHO दक्षिण पूर्व एशिया की क्षेत्रीय निदेशक पूनम खेत्रपाल सिंह को विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान के प्रतिष्ठित National Order of Merit gold medal से सम्मानित किया गया है। पूनम पंजाब कैडर की सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी है। भूटान किंग जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक ने भूटान के 116वें राष्ट्रीय दिवस समारोह में इन्हें सम्मानित किया। MPN Academy का टेलीग्राम पेज अवश्य ज्वाइन करें। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए MPN Academy, इस प्रकार से लोगो दिखेगा। क्या क्या मिलेगा आपको इसमें? BPSC से संबंधित अपडेटेड न्यूज आपको मिलेगी। BPSC प्रिपरेशन से संबंधित स्ट्रेटजी और प्लानिंग की PDF आपको फ्री में उपलब्ध कराई जाती है। टेस्ट सीरीज जो ऐप पोर्टल पर उपलब्ध कराया जाता है उसका सिलेबस और टॉपर का रिजल्ट भी MPN Academy ऐप के कोर्सेस और यूट्यूब के वीडियो अपडेट्स भी आपको मिलेंगे। तो इस पेज को अवश्य ज्वाइन कीजिए। दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन किस शहर में किया गया? In which city has the world's largest meditation centre Sarvaved Mahamandir been inaugurated? The right answer is option number B, Varanasi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में तीन लाख वर्ग फीट में फैले दुनिया के सबसे बड़े ध्यान सेंटर सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन किया। यह शहर के केंद्र से लगभग 12 किलोमीटर दूर उमराहा में स्थित है। यह एक सात मंजिला मेडिटेशन सेंटर है। इसमें एक साथ बीस हजार लोग योग सेशन में भाग ले सकते हैं। इसका निर्माण विहंगम योग संस्थान द्वारा किया गया है। विहंगम योग संस्थान जिनका सौवां वार्षिकोत्सव मनाया गया के प्रणेता कौन है? संत सदाफल महाराज। माउंट विंसन किस महाद्वीप में स्थित है? In which continent is Mount Vinson located? The right answer is option number C, Antarctica. Mount Vinson समुद्र तल से लगभग चार हजार आठ सौ बिरानवे मीटर, फीट में कहें तो सोलह हजार पचास फीट ऊपर है। न्यूज में अभी क्यों है? केरल सरकार के कर्मचारी शेख हसन खान ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन फतह कर लिया है। इनके द्वारा फतह की गई यह पांचवी सबसे ऊंची चोटी है। माउंट विंसन के अलावा खान ने चार अन्य ऊंची चोटियों, एशिया में माउंट एवरेस्ट, उत्तरी अमेरिका में माउंट डेनाली, अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो और यूरोप में माउंट एल्ब्रस पर विजय प्राप्त की है। आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगा खिलाड़ी कौन है? Who is the most expensive player in the history of IPL? The right answer is option number B, Mitchell Starc. Australia के पैट कमिंस आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए थे। सनराइजर्स हैदराबाद ने दो करोड़ रुपए की बेस प्राइस वाले ऑस्ट्रेलियाई कप्तान को बीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए में खरीदा था। ऑस्ट्रेलिया के ही तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क को कोलकाता नाइट राइडर्स द्वारा चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए की भारी कीमत पर बेचे जाने के साथ ही यह रिकॉर्ड टूट गया और अब नया रिकॉर्ड मिचेल स्टार्क के नाम है। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों की पहुंच बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? With whom has the Ministry of Rural Development signed an agreement to increase the reach of products of self-help groups? The right answer is option number D, Jio Mart. ग्रामीण विकास मंत्रालय ने दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों की पहुंच बढ़ाने में मदद के लिए रिलायंस रिटेल के जियो मार्ट के साथ एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। दीनदयाल अंत्योदय योजना भारत सरकार का एक प्रमुख गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम है और ग्रामीण गरीबों की आजीविका में सुधार के लिए दुनिया की सबसे बड़ी पहल है। एफआईएच पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been conferred with FIH Men's Player of the Year 2023? The right answer is option number A, Hardik Singh. भारतीय हॉकी टीम के मिडफील्डर हार्दिक सिंह को घोषित एफआईएच हॉकी स्टार अवार्ड्स 2023 में पुरुष FIH player of the year चुना गया। हार्दिक सिंह भारत की टोक्यो 2020 कांस्य पदक विजेता टीम का हिस्सा थे। मिडफील्डर 2023 एफआईएच हॉकी विश्व कप के शुरुआती कुछ मैचों के लिए भारत के लिए असाधारण खिलाड़ी था, लेकिन बाद में हैमस्ट्रिंग की चोट के कारण बाहर हो गया। प्लेयर ऑफ द ईयर महिला का अवार्ड किन्हें मिला है? नीदरलैंड की जैन डे वार्ड। एफआईएच महिला गोलकीपर ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been awarded the FIH women's goalkeeper of the year 2023? The right answer is option number B, Savita Punia. भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान सविता ने गोलकीपर ऑफ द ईयर महिला पुरस्कार जीता है। सविता ने लगातार तीसरी बार इस वर्ष एफआईएच महिला goalkeeper of the year award प्राप्त किया है। गोलकीपर ऑफ द ईयर पुरुष का अवार्ड किसे मिला? पिरमिन ब्लैक, डच खिलाड़ी। एफआईएच राइजिंग स्टार्स का पुरस्कार मिला है टेरेसा लिमा और गैस्पार्ड जेवियर को। अदन की खाड़ी किस देश द्वारा साझा नहीं की जाती है? The Gulf of Aden is not shared by which country? The right answer is option number B, Oman द्वारा नहीं की जाती है। अदन की खाड़ी गल्फ ऑफ एडन अरब सागर में यमन और सोमालिया, जो कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है, के मध्य स्थित है। यह लाल सागर और अरब सागर के बीच एक समुद्री लिंक बनाता है। अदन की खाड़ी मुख्य रूप से तीन पड़ोसी देशों के बीच साझा की जाती है। पूर्व में है जिबूटी, दक्षिण में सोमालिया और उत्तर में यमन।
न्यूज में भी क्यों है? भारतीय नौसेना ने हालिया समुद्री डकैती की घटना के मद्देनजर अदन की खाड़ी क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल विध्वंसक तैनात किया है, डिस्ट्रॉयर। इस कदम का उद्देश्य अदन की खाड़ी क्षेत्र में समुद्री डकैती के प्रयासों को रोकना है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 के तहत मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी किसने जीता? Who won the Maulana Abul Kalam Azad trophy under the National Sports Awards 2023? The right answer is option number C, Guru Nanak Dev विश्वविद्यालय, अमृतसर, पंजाब। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन के लिए हर साल प्रदान की जाती है। प्रथम उप विजेता का award Lovely Professional University Punjab और द्वितीय उप विजेता का अवार्ड कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र को दिया गया है। किस क्रिकेटर को अर्जुन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? Which cricketer has been awarded with Arjuna award 2023? The right answer is option number C, Mohammed Shami. युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा कर दी है। वनडे विश्व कप 2023 में शानदार प्रदर्शन करने के लिए मोहम्मद शमी को देश के प्रतिष्ठित खेल पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। शमी सहित 26 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। भारतीय कुश्ती संघ का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new president of Wrestling Federation of India? The right answer is option number A, Sanjay Singh. Uttar Pradesh कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष संजय सिंह के पक्ष में 40 वोट पड़े, जबकि अन्य उम्मीदवार और राष्ट्रमंडल खेलों की स्वर्ण पदक विजेता पहलवान अनीता श्योरान को मात्र 7 वोट मिले। संजय सिंह भारतीय कुश्ती संघ की कार्यकारिणी परिषद के सदस्य रह चुके हैं और 2019 से संघ के संयुक्त सचिव भी हैं। संजय सिंह ने विवादों में घिरे बृजभूषण शरण सिंह का स्थान लिया, जिन्हें यौन शोषण सहित गंभीर आरोपों के कारण पद छोड़ना पड़ा था। इस बीच 2016 रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक ने संजय सिंह के भारतीय कुश्ती संघ का अध्यक्ष बनने पर कुश्ती छोड़ने की भावुक घोषणा की। हालांकि बाद में खेल और युवा मंत्रालय ने 24 दिसंबर को नवनिर्वाचित महासंघ को निलंबित यानी सस्पेंड कर दिया है। भूमि राशि पोर्टल किस मंत्रालय की एक पहल है? Bhoomi Rashi portal is an initiative of which ministry? The right answer is option number D, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की चौदह सौ सड़सठ परियोजनाओं को भूमि राशि पोर्टल के तहत लाया गया है। यह सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की एक ई गवर्नेंस पहल है। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय राजमार्गों के लिए भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया में तेजी लाना है। एक वर्ष में 10 करोड़ यात्रियों को यात्रा कराने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? Which has become the first Indian airline to fly 100 million passengers in a year? The right answer is option number A, IndiGo.
साल 2023 में तीन करोड़ भारतीयों ने पहली बार हवाई यात्रा की। इंडिगो एक कैलेंडर वर्ष में 100 मिलियन यानी 10 करोड़ यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है। इंडिगो ने पिछले छह महीने में 20 इंटरनेशनल रूट पर अपनी उड़ान शुरू की है। इंटरनेशनल एविएशन लिमिटेड इंडिगो के रूप में कारोबार कर रही इसका मुख्यालय कहाँ है? गुड़गांव में। पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? How many crore rupees has been allocated for PM Vishwakarma Yojana? The right answer is option number B, तेरह हजार करोड़ रुपये। वित्त वर्ष 2023-24 से 2027-28 तक के लिए सरकार ने पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए तेरह हजार करोड़ रुपये आवंटित किए हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना 17 सितंबर पिछले साल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तिहत्तरवें जन्म दिवस के अवसर पर शुरू की गई थी। इस योजना का उद्देश्य उन कारीगरों और शिल्पकारों को सक्षम बनाना और सहायता प्रदान करना है जो अपने हाथों से टूल्स का उपयोग करके 18 व्यवसायों में काम करते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been conferred with the Major Dhyan Chand Khel Ratna Award 2023? The right answer is option number D, उपरोक्त में से एक से अधिक। युवा मामले और खेल मंत्रालय ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 के लिए चिराग शेट्टी और रंकी रेड्डी साई राज को चुना है। यह पुरस्कार किसी खिलाड़ी द्वारा पिछले चार वर्षों की अवधि में खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली चयन समिति की सिफारिश के आधार पर राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 के विजेताओं का चयन किया गया। चलिए अब यूपीएससी स्टाइल के प्रश्नों को हल करते हैं। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements about Shanghai Cooperation Organisation SCO. सही उत्तर चुनना है। इसका गठन 2000 ईस्वी में किया गया था? नहीं, इसका गठन वर्ष 2001 में किया गया था। एससीओ चार्टर पर वर्ष 2002 में हस्ताक्षर किए गए थे और यह वर्ष 2003 में लागू हुआ था। सही है। 9 जून 2017 को भारत और पाकिस्तान इसके पूर्ण सदस्य बन गए, यह भी सही है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, केवल दो और तीन। एससीओ के कुल आठ सदस्य हैं: भारत, तजिकिस्तान, रूस, पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और उज्बेकिस्तान। इसका मुख्यालय कहाँ है? बीजिंग, चीन में। न्यूज में भी क्यों है? एससीओ के सदस्य देशों के अधिकारियों ने एससीओ की क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना की कार्यकारी समिति के सहयोग से आतंकवादी, अलगाववादी और चरमपंथी ऑनलाइन गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए एक संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास का आयोजन किया। भारत द्वारा आयोजित यह अभ्यास आतंकवादी, अलगाववादी और चरमपंथी उद्देश्यों के लिए इंटरनेट के दोहन को कम करने पर केंद्रित था। सोशल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। Consider the following statements about social stock exchange SSE. सही उत्तर चुनना है। इस स्टॉक एक्सचेंज को केंद्रीय बजट वर्ष 2019-20 में पेश किया गया था। सही है। यह बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी के तहत कार्य करता है, यह भी सही है। इस स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध होने वाली पहली इकाई क्या बनी है? S G B S Unnati foundation.
यह भी सही है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक, दो और तीन, तीनों सही है। एस यू एफ यानी S G B S Unnati foundation एक गैर लाभकारी संगठन यानी एन पी ओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे वर्ष 2011 में स्थापित किया गया था। सोशल स्टॉक एक्सचेंज के साथ पंजीकरण के बाद एक गैर लाभकारी संगठन zero coupon zero principal instrument जारी करके एस एस ई पर धन जुटा सकता है। डाकघर अधिनियम 2023 के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। सही उत्तर चुनना है। इसने भारतीय डाकघर अधिनियम अठारह सौ अंठानवे को निरस्त किया है, सही है। यह 25 दिसंबर 2023 को लागू हुआ, यह भी सही है। वर्तमान विधेयक के तहत अधिनियम की धारा तीन को हटा दिया गया है, नहीं गलत है, धारा चार को हटाया गया है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और दो सही है। यह बिल 10 अगस्त 2023 को राज्यसभा में पेश किया गया था, वहां पर 4 दिसंबर को पास हो गया और 18 दिसंबर को लोकसभा में इसे पारित किया गया। वर्तमान विधेयक के तहत अठारह सौ अंठानवे के अधिनियम की धारा चार को हटा दिया गया है, जो केंद्र को सभी पत्रों को डाक से भेजने का विशेष विशेषाधिकार प्रदान करता है। कुरियर सेवाएं एवं कुरियर को पत्र के स्थान पर केवल दस्तावेज और पार्सल कहकर वर्ष अठारह सौ अंठानवे के अधिनियम की अवहेलना कर रही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. सही उत्तर चुनना है। भारत का पहला परमाणु कार्यक्रम वर्ष 1940 के दशक में शुरू हुआ था, बिल्कुल सही है। 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई, यह भी सही है। भारत ने पोखरण में ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा 1974 के रूप में अपना पहला शांतिपूर्ण परमाणु विस्फोट किया, यह भी सही है। काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र महाराष्ट्र में स्थित है, नहीं महाराष्ट्र में नहीं गुजरात में स्थित है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा सही? सही होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक, दो और तीन। काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात में सूरत और तापी नदी के समीप स्थित है। अभी न्यूज में क्या है, इस ऊर्जा स्टेशन की चौथी इकाई ने अपनी पहली महत्वपूर्ण विनियमित विखंडन प्रक्रिया की शुरुआत हासिल कर ली है, जिससे वाणिज्यिक उपयोग के लिए बिजली अब मिलेगी। नियंत्रक महालेखा परीक्षक सीएजी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Consider the following statements regarding controller and auditor general CAG. सही उत्तर चुनना है। अनुच्छेद 146 सीएजी के एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है, नहीं। अनुच्छेद 146 नहीं बल्कि 148, तो ये गलत हो गया। सीएजी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, सही है। सीएजी का वेतन और खर्च भारत की संचित निधि पर भारित होता है, यानी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर, सही है। गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के वर्तमान सीएजी हैं, यह भी सही है। तो सही जवाब हो जाएगा केवल दो, तीन और चार। न्यूज में भी क्यों है, कैलेंडर वर्ष 2023 में सीएजी द्वारा तैयार केंद्र सरकार के लेखांकन पर केवल 18 अंकक्षेपण रिपोर्ट संसद में प्रस्तुत की गई।
वर्ष बार विश्लेषण से पता चलता है कि केंद्र सरकार द्वारा संसद में प्रस्तुत किए जाने वाले अनुक्षेपण की संख्या में कमी हो रही है। दोस्तों, जैसा कि बताया गया है, इस वीडियो लेक्चर का PDF आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में फुल डिस्क्रिप्शन के साथ MPN Academy ऐप पर प्राप्त होगा। दोस्तों, इन PDF के सहारे आप इस वीडियो लेक्चर को आसानी से पाँच से छः मिनट में रिवाइज कर पाएंगे, जिससे आपका बहुत सारा समय बचेगा, जिसे आप स्टैटिक पोर्शन पर डिवोट कर सकते हैं और अपने टाइम को बेटर मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों, MPN Academy ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न को हल करते हैं। सूरत डायमंड बोर्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements about Surat Diamond Bourse SDB। सही उत्तर चुनना है। यह विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय परिसर है, सही है। यह सूरत शहर गुजरात के पास खजोद गांव में स्थित है, यह भी सही है। इसे हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लॉन्च किया है, नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 दिसंबर को बने सूरत डायमंड बोर्स बिल्डिंग का उद्घाटन किया। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक और दो। यह सबसे बड़ी इंटरकनेक्टेड और अमेरिकी रक्षा मुख्यालय पेंटागन से बड़ी ऑफिस बिल्डिंग है। इसमें 4500 से अधिक दफ्तर है। इसका मुख्य उद्देश्य सूरत की हीरे की कटाई और पॉलिशिंग विशेषज्ञता का लाभ उठाते हुए हीरा व्यापार केंद्र को मुंबई से सूरत में स्थानांतरित करना है। दोस्तों, इसी के साथ साप्ताहिक Current Affairs Test Series के इस संस्करण को समाप्त करने की आपसे इजाज़त चाहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। All the best for your exam preparation.